Hi guys, hello and welcome back to my channel Love Beauty on Duty. So friends, मेरे आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं कि implantation bleeding और पीरियड की ब्लीडिंग में क्या डिफरेंस होता है, इन दोनों के बीच में ही क्या अंतर होता है। तो जो भी लेडीज़ ट्राई कर रही हैं कंसीव करने के लिए, अभी implantation की ब्लीडिंग और पीरियड की ब्लीडिंग में उन्हें अंतर पता होना चाहिए। प्रेगनेंसी की शुरुआत में हर तीसरी महिला को implantation bleeding होती है। आमतौर पर यह ब्लीडिंग पीरियड के समय या कुछ दिनों पहले होती है, जिसके कारण महिला इस बात को लेकर चिंतित हो जाती है कि उन्हें implantation bleeding हो रही है या फिर मासिक धर्म की ब्लीडिंग हो रही है। तो मेरे आज के इस वीडियो में मैं फुल आप लोगों को इस चीज़ के बारे में डिटेल से बताने वाली हूँ एंड कब आपको implantation bleeding से परेशानी हो सकती है एंड implantation bleeding के लक्षण के बारे में बात करेंगे, कौन से इसके लक्षण होते हैं जिसके आधार पर आप ये कंफर्म कर सकते हैं कि आपकी जो ब्लीडिंग आ रही है वो implantation bleeding या फिर मासिक धर्म की ब्लीडिंग। तो वीडियो है वो बहुत ही यूज़फुल है, पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो चलते हैं वीडियो में और जानते हैं इस टॉपिक पर full detail. So let's get started. तो आमतौर पर implantation bleeding महिलाओं को प्रेगनेंसी के शुरुआत में होती है, लेकिन यह ज़रूरी नहीं कि सभी महिलाओं को implantation bleeding हो। प्रेग्नेंट होने के बाद इस तरह की ब्लीडिंग बहुत मामूली होती है। ज़्यादातर मामलों में implantation bleeding कुछ घंटों तक ही रहती है, लेकिन कभी-कभी यह तीन दिनों तक भी हो सकती है। इसलिए इसमें चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है और प्रेगनेंसी के शुरुआती आठ हफ्तों में यह ब्लीडिंग किसी भी समय हो सकती है। Implantation bleeding के कुछ ही लक्षण एकदम अलग होते हैं, बाकी अन्य लक्षण प्रेगनेंसी के ही होते हैं, जिसके आधार पर ब्लीडिंग होने पर पहचाना जाता है कि implantation bleeding है। यदि आपके वजाइना से भूरा या गुलाबी स्पॉट निकल रहा है तो यह implantation bleeding का लक्षण है। पेट में हल्का और भारी दर्द होना, मूड खराब होना, सिर दर्द होना, वजाइना से हल्का खून निकलना और फिर बंद हो जाना, जी मचलना, चक्कर आना, मासिक धर्म से कुछ दिन पहले या उसके दौरान वजाइना से गाढ़ा ब्राउन कलर का लिक्विड आना। तो implantation bleeding से किस तरह की परेशानी होती है? आमतौर पर implantation bleeding होने पर महिला के स्वास्थ्य पे किसी तरह का खतरा नहीं होता है। जब गर्भाशय में भ्रूण विकसित होता है तब implantation bleeding है वो होना नॉर्मल माना जाता है, लेकिन प्रेग्नेंट होने के बाद आपको अगर हैवी ब्लीडिंग हो तो यह गंभीर समस्या हो सकती है। तो उस कंडीशन में आपको डॉक्टर से ज़रूर परामर्श करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि implantation bleeding और पीरियड की ब्लीडिंग में क्या अंतर है।
तो नॉर्मली प्रत्यारोपण के बाद होने वाला implantation bleeding महिलाओं के सामान्य मासिक धर्म से काफ़ी अलग होता है, लेकिन यह भी ध्यान रखना ज़रूरी है कि मासिक धर्म के दौरान सभी महिलाओं को एक जैसा ब्लीडिंग नहीं होता है, यानी कुछ महिलाओं को अधिक तो कुछ को कम ब्लीडिंग होती है। तो implantation bleeding और पीरियड के खून के रंग में अंतर समझना होगा आपको। मासिक धर्म के दौरान होने वाली ब्लीडिंग में खून का रंग लाल होता है, जबकि implantation bleeding में खून का रंग हल्का गुलाबी या भूरा होता है। और पीरियड्स के दौरान खून थक्के के रूप में निकलता है, जबकि implantation bleeding में खून थक्के के रूप में नहीं बल्कि पतला खून निकलता है। पीरियड के दौरान ब्लीडिंग में महिलाओं को पैड लगाने की ज़रूरत पड़ती है, जबकि implantation bleeding इतनी हल्की होती है कि कभी-कभी इसका पता भी नहीं चल पाता है। मासिक धर्म कई दिनों तक होता है और इस दौरान ब्लीडिंग भी ज़्यादा होती है, जबकि implantation bleeding बहुत हल्की और मात्र कुछ ही घंटों या फिर दिन रहती है। तो इन अंतरों के आधार पर ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आपको जो ब्लीडिंग हो रही है वो implantation की ब्लीडिंग हो रही है या फिर पीरियड्स की ब्लीडिंग हो रही है। सो, आशा करती हूँ मेरा आज का जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहे। सो, वीडियो अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।